विल्कम टू माई चैनल आज मैं आप लोगों कोई स्वेटर डिजाइन बताऊंगी यह सिंगल कलर का है तो इस डिजाइन को आप जैन स्वेटर लेडिस कार्डिकान जैकेट गल्स्वेटर में कैप में भी आप डाल सकते हैं तो इसको आप किसी भी प्रजेक्ट में अपलाई कर सकते हो और फिर वीडियो को आप पूरा देखना है ताकि डिजाइन समझ में आये तो इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें चेश है तृट बताती हैं कैसे बनता है इसमें हुन हैं इसे मिलें बता пока था तेचारॉक्टवों डीजाइन बड़नता है था फैसे लोग और खूर करेंगे फिर एक फंदा बनाएंगे फिर ये दो फंदा बनाएंगे ते मरत चार फंदा हो गया अब बीच में दो फंदे में एक पənम पले हम एक बर दागगें निकालेंगे थोड़ा लंबा इसको खीचना फिर एक फंदा ऐसे लेंगे उसी में एक फंदा और बनाएंगे हम फिर से एक फंदा लेंगे फिर उसमें तीन फंदा ऐसे बनाएंगे तो दो फंदे में हमें ऐसे बनाना है फिर चार फंदा हम सिंपल बनाएंगे एक, दो, तीन, चार अब फिर से दो फंदे में बनाएंगे एक दो तीन धागे को लंबा खीच के रखना तब एक डिजाइन अच्छे लगेगी एक दो तीन फिर से चार फंदा सीधा बनाएंगे एक बनाएं फंदा फिर सीधा दो फिर तीन फिर चार फंदा हो गया फिर से दो फंदें बनाएंगे पहले एक पंदा तीन फंदा बनाना है धागा ऐसे खीच के फिर दो तीन फंदा हो गया फिर से दूसरें बनाएंगे एक दो तीन फिर चार फंदा सीधा बनाएंगे यह देखो उल्टा स्लाई है तो उल्टे तरब से हमें कैसे बनाना है उल्टा फंदा पाले उल्टा बनाएंगे चार फंदा यह देखो अब चार फंदा बनाया अब इसके बाद यह तीन फंदा हम स्लिप करेंगे जो एक फंदे में हमने तीन फंदा बनाया हुआ दोनों को इसको हम स्लीप कर लेंगे अब इसके बाद फिर से चार फंदा बनाएंगे सीधा हम उल्टा चार चार फंदे हमें उल्टा बनाना उल्टे तरफ से और ये फंदा हम स्लीप करेंगे देखो तीन तीन फंदे आप इसको एम स्लिप कर लेंगे फिर ये चार फंदा बनाइए तो ओल्टे तरफ से हमें ऐसे करना है और भार अब यह थीन फंदा बनाएंगे इसे इसको देखिए से परले स्लिप करेंगी फिर ये चार बनाएंगे अब यह हमारा उल्टा साइड था सीधा साइड से देखो कैसे करना इसको फ़ले हम दो फंदा बनाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे यह दो फंदा हो गया अब यह दो फंदा है तो हमें बीच में लाना है यह देखो इसको हम तीन फंदे को से लेंगेपो आपस ले करके इसको साइड से बनाएंती कि अए पिर वाला हम मिद्धा सीद्धा अब यह वाला हमें इधर लाना है यह दो फंदा हमें पीछ एक साइड से बीच में लाना देखो ऐसे लेंगे इसको हम दो फंदा इसको इस पे ले लेंगे ऐसे ऐसे करना है फिर यह दो फंदा इसमें ले करके और इसको हम सीधा बनाएंगे क第一 बीच में मारा चार फंदा सिधा हो गया अविश को आदि को ऐसे पीछ एक साइड से लेंगे हैं ऐसे जाएगे फिर दो अबैज में लाना है इस वाले को हम देखाओ अब यह दो पहंदा हम पीछिछ काल से अब guidance ऐसे और अयुया है वापस एस सलाइम लेंके आगेसे से बनाएंगे कि तो हमें इधार विला आगी से बनाना और इस साईड़ वला हमें पिछ से बनाना अंगि और फंद्दा हम आगे लाएंगे पिछेख साईड़ से ह normal आइसे लेंगे दो फंदा हम ऑप से इसको बीच में लायंगे फिर फिर से इसको सीधा 2 बनएगे अब ये तीन फंदा हमें पीछे एक साइड से ऐसे लेना ऐसे बनाना फीर दो फंदा बीच में लाएंगे और इसको हम आग एक साइड से ऐसे देखो कि अब यहागे यह हम इसको कि प्रिदी दो फंदा सीधा बनाएंगे है ही दो फंदा हम आगे लाएंगे इसको इसमें ले लेंगे 3 फंदा देखो अब यह सीधा फंदा बनाएंगे तो यह हमारा 4 फंदा हो गया अब यह तीन फंदे का हम एक फंदा करेंगे ऐसे पीछ एक साइड से अब ये दो फंदा हम सीधा बना लेंगे और इसके बाद उल्टी स्लाइस से हमें पूरे फंदे को उल्टा-ल्टा बुन के कम्प्लीट करना है पूरा हम उल्टा-ल्टा फंदा बनाएंगे तो बना के आगे बताते हूं अब यह देखो सीधा साइड है अब यहां हम दो फंदा पहले सीधा बनाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे और इस वाले फंदे में हम फिर सी तीन फंदा बनाएंगे एक फंदे में तोड़ा डिला करके दो फंदा हो गया यह तीन फंदा हो गया अभी यहाँ एक ही फंदम बनाना है, अभी चार फंदम हम सीधा बना लेंगे, फिर इसके बाद ये दोनों फंदे में हम बनाएंगे, एक इसमें बनाएंगे, एक इसमें बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर से इसमें बनाएंगे, एक, दो, तीन, अभी चार फंदा फिर से सीधा बना लेंगे फिर इस वालम बनाएंगे एक दो तीन एक दो तीन फिर ये चार फंदा सीधा बनाएंगे अभी हाँ हम एक फंदिम बनाएंगे क्यों एक दो तीन अभी दो फंदा हम सीम्पल बना लेंगे और पीछे साइड से हमें उल्टा फंदा उल्टा बनाना है जो हमने एक फंदा बनाया हुआ है तीन फंदे इसको हमें स्लीप करना है अब इसको हम स्लीप करेंगे फिर से चार फंदा बनाएंगे उल्टा फिर इसको हम स्लीप करेंगे देखो एक की साथ करना है दो फिर चार फंदा उल्टा बनाएंगे फिर इस फंदे को स्लीप करेंगे ईhit तीन फंद देखेए अब इसको मुलदा बना फिर चार फंदा बनाएंगे अब फिर यहां हम यह देखो यह तीन फंदा एक स्लिप करेंगे बस दो फंदा लास्ट में उल्टा अब सीधाक साइड से हमें क्या करना देखो इसकी बाद इस वाले फंदे को हमें बीच में लाना इसको इसमें लिया फिर वापस इसमें ले करके और सीधा बनाएंगे है दो पंदा सीधा इसको पीछ एक साइड से लेंगे ऐसे यह दो पंदा में बीच में लाना है यह तीन पंदा जो हमने बनायाई इसको बीच में लाना है कर पाए है इसको हमें आग एक साइट से लेना है इसे अब ये देखो तो दोनों हमारे एक पास बीच मे आ गया तो डिजाइन हमारे कलोज हो गाई है अब ये दो फंदा हम सीधा बना लेंगे इस वाले फंद देखो हम बीच में लाएंगे ये दो फंदा हम पीछ एक साइड से आगे लाएंगे अब इसको इस पर ले लेंगे फिर वापस इसी पर ले करके फिर सीधा बनाएंगे अब इसको पीछे साइड से लेंगे देखो ऐसे ऐसे बनाएंगे अब ये दो फंदा हमें बीच मिलाना इसको पर सलाना है देखो अब इसको पीछे से लेंगे ऐसे इसको आगे से इसको हम आगे से लेंगे ऐसे बनाएंगे सीधा ये देखो क्लोज हो गया यहां फिर ये दो यह यहां भी बना ना यह दो फंद हम आगे लाएंगे पिछय को साइट से अ इसको बीच में लाएंगे है अब यह पीछ एक साइट से लेंगे ऐसेश पूर्खीने लाएंगे इसको आगे लाएंगे देखा है कि अब यह 4 फंद हम सीधा बना लेंगे वाद दोनों साइड में 4 चार फंदे रखेंगे तो हमारा किनारी पर हो जाएगा और 2 फंद हमारे डिजाइन के सपोर्ट के लिए हो जाएगा तो आपकी डिजाइन देखो आसे बनके रेडी हो जाएगा अब दिखो, डिजाइन हमारी कमप्लेट हो गई, अब उल्टे तरब से हमें, पूरी चलाइख ऑल्टा बनाएंगी जब हम geben, जब हमारी टिजाइन यहां क्लोज हो जाएगी, तो उल्टा-वल्टा बना प्लें, फिर उसके बाद, फिर सीधी हमारी चलाइख जबाएगी, तो भी बीच में आजाएगा फिर हां से डिजाइन से स्टार्ट होगी तो अभी देखो उल्टा शैंग में बना लेते हैं को एक एक बार कम्पलीट करें के देखो शलै जूँदम इप पूरब इस पहसले में पुरी ये पूर एक हमने उसकी हो दोला इनका बता activating डिजाइन स्टार्ट हो जाएगी तो ऐसे हमारी डिजाइन बनेगी अगर मेरी वीडियो पसंद है मेरी वीडियो को लाइक शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो कैसी लगी कॉमेंट करके ज़रूर बता है